नमस्कार आप देखरें न्यूस 44 मैं हूँ भावना शर्मा आपके साथ अगले साल क्रिकेट वर्ल कप होने वाला है वर्ल कप 2023 की तैयारिया भी शुरू हो चुकी है तो वहीं इंडिया अगले साल होने वाले इस वर्ल कप में मेजबानी करेगा जो की पूरे इंडिया के लिए खुशी की लहर आने वाली बात है बताया जा रहा है कि ICC के इस इविंट के फाइनल मैच का आयोजन एहमदबाद के नरेंटर मोधी स्टेडियम में किया जा सकता है इस स्टेडियम को दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का दर्जब राप्त है दरसल ICC मेंस क्रिकेट वर्ल कप 2023 ODI वर्ल कप का तेरवा एडिशन होगा वहीं भारत चौथी बार वर्ल कप में मेजबानी करने जा रहा है मिली जानकारी के अनुसार इस टोर्नमेंट के फाइनल मैच की मेजबानी की लिस्ट पे एहमताबाद के मौटेरा में बने नरेंद्र मोधी स्टेडियम पहले नमबर पर है इस स्टेडियम से जुड़ी कई खास पाते हैं ये दुड़िया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है इसमें एक लाख दर्शकों के बैठने की शमता है वहीं BCCI ने बताया कि एहमताबाद में नम निर्मित नरेंद्र मोधी स्टेडियम ने एक बड़ी उपलब्ती हासल की है जिसके साथ ही उसका नाम Guinness Book of Wall Record में दर्श हो गया है ये स्टेडियम T20 खेल के लिए सबसे ज़्यादा दर्शकों की संख्या वाला स्टेडियम बन गया है इस स्टेडियम में IPL 2022 में गुजरात, टाइटन्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच फाइनल मैच के दुरान ये उपलब्ती हासल की गई थी इस स्टेडियम में गुजरात सरकार द्वारा कई कारेक्रमों की मेजबानी भी की गई है वहीं अब तक स्टेडियम ने फाइनल सहित 14 टेस्ट 27 वन डे, 6 T20 मैच और 2 IPL मैचों की मेजबानी की है इस स्टेडियम की कई खास बाते हैं स्टेडियम में 4 ड्रेसिंग रूम है, इतने ड्रेसिंग रूम किसी भी स्टेडियम में नहीं है इस क्रिकिट स्टेडियम के परिसर में एक बड़ा जिम भी है इतना बड़ा जिम किसी क्रिकिट स्टेडियम में नहीं मिलेगा स्टेडियम में दिन में भी किसी भी कोने में कोई भी परचाई देखने को नहीं मिलेगी ये भी इसकी एक खास बात है ऐसी सुविधा कहीं भी नहीं है यहां 3,000 कार और 10,000 दुपहिया वहनों के लिए पार्किंग की सुविधा है इसी परिसर में इंडोर पिच, क्रिकिट अकेड़बी, फुटबॉल और हॉकी ग्राउंड भी है इसी स्टेडियम में 55 रूम का क्लब हाउस है इस स्टेडियम को तयार करने में 800 करोड रुपे की लागत आई थी ऐसी और एम जानकारी के लिए देखते रहेगा न्यूस 44 नमस्कार